तो भाई आखिर आ ही गया गाइस, आखिर आ ही गया पहला शुद्ध नॉन हॉलीडे। खूनी मंडे तो नहीं, लेकिन दोस्तों खूनी ट्यूसडे का टेस्ट स्त्री को जरूर पास करना होगा। हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका, स्वागत है आपका स्त्री के डे सिक्स यानी कि पहले ट्यूसडे के हमारे बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के एपिसोड में। देखो भाई, कहने की बात यह है कि अच्छी से अच्छी मूवी अपने पहले मंडे के दिन बहुत ज़्यादा ड्रॉप ले लेती है। हालांकि इसके नसीब में पहला मंडे नहीं था क्योंकि उस दिन रक्षाबंधन था, तो कल के अर्ली एस्टिमेट की बात तो करेंगे, लेकिन गाइज आज इसको कितना करना चाहिए, हमारे एक्सपेक्टेशन आखिर क्या होने चाहिए, और ये मूवी अगर 500 करोड़ नेट करेगी तो इसको पहले गाइज ट्यूसडे के दिन क्या करना चाहिए। वही गाइज, इसके अलावा हम लोग जिन जिन मूवी ने 500 करोड़ ही मूवी कलेक्शन किया है, like Animal, like Pathaan, like Jawan, like Gadar two, इनका पहला जो शुद्ध नॉन हॉलीडे था, क्योंकि इनमें से कई मूवीज़ को पाँच दिन का वीकेंड मिला है जी गाइस, और पाँच दिन का इसको भी मिला है, तो देखेंगे कि उनका पहला बिल्कुल ही शुद्ध मंडे, शुद्ध नॉन हॉलीडे कैसा था। तो इंटरेस्टिंग वीडियो है, कीजिए लाइक सब्सक्राइब ताकि आपको ऐसे ही और वीडियो मिलते रहें। तो करते हैं अपने इस वीडियो को शुरू, लेट्स स्टार्ट. तो गाइस यहाँ पे हम लोग कुछ भी बोले, आज का हिसाब किताब, आज की एक्सपेक्टेशन लगाएं, उससे पहले उससे पहले कल का अर्ली एस्टिमेट कैसा आ रहा है और कल की रात की ऑक्यूपेंसी दोस्तों किस तरीके की घटी, क्योंकि मैं ये आ, सोच रहा था कि शायद आज नॉन हॉलीडे है तो हो सकता है कि भाई इस मूवी की रात की ऑक्यूपेंसी गिर जाए और ज़्यादा गिर जाए, लेकिन नहीं भाई, यहाँ पे जो मैं रात को बोल के गया था आप लोग कह सकते हो कि बिल्कुल ही सेम टू सेम डिट्टो वही दोस्तों एज अ ट्रेड नंबर आ रहे हैं। इसका मतलब ये हुआ प्रोड्यूसर दोस्तों उससे ऊपर दे सकते हैं। तो गाइज अगर मैं यहाँ पे आपको बताऊं कि आखिर किस तरीके के दोस्तों इस तरीके कल की ऑक्यूपेंसी रही, तो जो मॉर्निंग 27 था, आफ्टरनून दोस्तों जो 43 पहुंचा, इवनिंग में मामला जो 64 पहुंचा, तो नाइट को मामला पैंसठ पहुंच गया। जी गाइस, यहाँ पे सरप्राइज, रात की ऑक्यूपेंसी दोस्तों गिरी नहीं, यानी कि रात को ज़्यादातर दोस्तों लोग फारिग होकर इस मूवी को देखने आए। मे बी शायद उनमें भाई बहन होंगे ज़्यादातर, क्योंकि रक्षाबंधन का रात था, दिन में सेलिब्रेशन हुआ, नाते रिश्तेदारों के घर गया गया, फिर रात को फिल्म देखने गया गया, इस वजह से गाइज यहाँ ऑक्यूपेंसी बढ़ गई। मुंबई में रात को चौंसठ परसेंट था, इवनिंग में गाइज चौवन था तो बढ़ गया। दिल्ली में दोस्तों थोड़ा सा मामला गिरा है, पिछहत्तर परसेंट की ऑक्यूपेंसी, इवनिंग में एटी टू था। और गाइज अगर हम लोग यहाँ पे बात करें पुणे में इकतालीस, बेंगलुरु में 55, दोस्तों अगर हम लोग हैदराबाद की बात करते हैं तो 42, कोलकाता में 41, अगर हम लोग यहाँ बात करेंगे नब्बे कहाँ था तो वो था जयपुर में 91 परसेंट की ऑक्यूपेंसी। दोस्तों लखनऊ तो इवनिंग जैसा था 93, नाइट भी वैसा रहा, ज़बरदस्त। तो गाइज यहाँ पे ट्रेड कह रहा है कि अड़तीस करोड़ की ये कमाई करेगी, 38 करोड़। और हमने कल ट्रेड के नंबर देखे थे कि कुछ ट्रेड के अनुसार जो ये मूवी है वो पचपन छप्पन करोड़ करने वाली थी संडे को, कल मतलब परसों संडे को, लेकिन आया क्या 58 करोड़। तो गाइज यहाँ पे ये 38 करोड़ की बात कर रहे हैं, तो हो सकता है कि ये जो ऑफिशियल नंबर है मेकर्स शायद 40 करोड़ या 41 करोड़ के नंबर दे सकते हैं। जी गाइस फिंगर क्रॉस, लेकिन 38 करोड़ तो आएगा ही, कितना भी कम होगा। तो गाइज ये जो मूवी है आप लोग कह सकते हो कि इस मूवी ने कुछ 204 करोड़ के ऑफिशियली शुरुआत के चार दिनों के नंबर हासिल किए थे। कल के अगर हम लोग नंबर 40 करोड़ दोस्तों ऐड कर लेते हैं तो ये होता है 244 करोड़, 244 करोड़ शुरुआत के पाँच दिनों का दोस्तों इसका जो रहा है कलेक्शन वो बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है। लेकिन ये तो है गुजरी बातें, ये तो गुजरी बातें, लेकिन आज क्या आते, आज है इसका खूनी ट्यूसडे का टेस्ट। तो गाइस कितना नंबर इसको करना चाहिए, उससे पहले हम लोग दोस्तों जिन मूवीज़ ने पाँच पाँच सौ करोड़ के दोस्तों नंबर हासिल किए हैं उनका वेरी फर्स्ट नॉन हॉलीडे था उसको तराशते हैं, उनको देखते हैं कि उन्होंने उस दिन क्या किया। हालांकि दोस्तों यहाँ पे मैं गदर टू से शुरुआत करूंगा क्योंकि ये मूवी भी इंडिपेंडेंस डे के दिन रिलीज हुई थी। गदर का जो गाइस फर्स्ट मंडे था वो वैसे था तो नॉन हॉलीडे, लेकिन गाइस वो संडे और इंडिपेंडेंस डे के बीच वाला दिन था, तो उसको सब हॉलीडे आप लोग कह सकते हो, तो उसको हम लोग नहीं गिनेंगे। यहाँ पे हम लोग डे सिक्स अगर हम लोग गदर टू का दोस्तों देखते हैं तो गदर टू ने गाइस अपने इंडिपेंडेंस डे के अगले दिन जो कि नॉन हॉलीडे था कुछ बत्तीस करोड़ दोस्तों किया था। हालांकि उसके अगले दिन नंबर बहुत गिर गया था, तेईस करोड़, ट्वेंटी थ्री करोड़। तो बेसिकली गाइज यहाँ पे हम लोग इसके जो डे सेवन था तेईस करोड़ इसको कंसीडर कह सकते हैं, क्योंकि इंडिपेंडेंस के नेक्स्ट डे और पहला दिन कुछ ना कुछ सुखबुगाहट तो रहती है, यानी कि काफ़ी लोग गाइज छुट्टी ले लेते हैं। तो जो असली जो इसका गाइज कलेक्शन था गदर टू का वो तेईस करोड़ आप लोग दिमाग में रख लो कि गदर ने पहले अपने खूनी टेस्ट के दिन दोस्तों इतना हासिल किया तेईस करोड़, ठीक है। जवान की दोस्तों अगर हम लोग बात करते हैं तो भाई साहब जवान ने दोस्तों मतलब पहले चार दिन जो उसका वीकेंड था उसमें उसने बहुत अच्छे अच्छे कलेक्शन किए, लेकिन गाइस जहां जो सबसे मेनली गाइस इसका टेस्ट वाला दिन था वो था इसका फर्स्ट मंडे, क्योंकि वहाँ पे कह सकते हैं कि मामला आ, बिल्कुल ही नॉन हॉलीडे वाला था। तो कुछ तैंतीस करोड़ दोस्तों जवान ने किया था नेट कलेक्शन। अगर गाइज यहाँ पे हम लोग बात करते हैं और मूवी जिन्होंने 500 करोड़ की कमाई की, आपको देखो गदर 23 करोड़, जवान 33 करोड़। जवान को तो छोड़ देते हैं क्योंकि वो एक अलग ही अलग ही टाइप की मूवी थी। मतलब गाइज यहाँ पे अगर हम लोग पठान की बात करते हैं तो पठान का पहला मंडे था साढ़े छब्बीस करोड़, पठान साढ़े छब्बीस, जवान तैंतीस करोड़, गदर तेईस करोड़। दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं कि आखिर एनिमल ने दोस्तों अपने पहले नॉन हॉलीडे के दिन क्या किया था, तो गाइज एनिमल का वैसे तो फर्स्ट मंडे 44 करोड़ रहा था, अब पता नहीं उस दिन हॉलीडे था या नहीं। लेकिन गाइज अगर यहाँ पे हम लोग देखते हैं तो जो जो ये एनिमल मूवी थी उसने 44 करोड़ किया था और मेरे ख्याल से दिसंबर में रिलीज हुई, तो कोई फेस्टिवल तो उस वक्त था नहीं गाइस। तो यहाँ पे आप लोग फर्स्ट मंडे एनिमल का 44 करोड़ देख सकते हो। तो अब बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पे स्त्री आज क्या करनी चाहिए मेरे अकॉर्डिंग, और जिस तरीके का दोस्तों इसका हाइप है, पर घंटे जो टिकट सोल्ड आउट हो रहे हैं इसका कितना होना चाहिए अगर आप लोग मेरे से पूछो तो भाई रात को स्त्री के काफ़ी अच्छे दोस्तों टिकट सोल्ड आउट हो रहे थे और जिसके वजह से गाइज मुझे लग रहा है कि ये मूवी कुछ आज 25 करोड़ करनी चाहिए। जी हाँ गाइज, मैं अपना एक्सपेक्टेशन आज के लिए 25 करोड़ रख के जा रहा हूँ। कुछ लोग बोलेंगे पागल हो गया है क्या, नहीं आएंगे नहीं आएंगे, लेकिन दोस्तों देखो ये मूवी रात को इवनिंग के बाद मामला गाइस खींच खींच खींचिएगा इसका। तो 244 करोड़ में गाइस अगर मैं अपने एक्सपेक्टेशन के 25 करोड़ रखता हूं तो ये 270 करोड़ हो जाता है। तो शुरुआत के 6 दिनों में 270 करोड़ अंटे में। वेडनेसडे की दोस्तों अगर मैं आज से ही भविष्यवाणी कर दूं तो कुछ 20-22 करोड़ दोस्तों आ जाएगा। तो गाइस 22 करोड़ करने के बाद दो सौ इक्यानवे करोड़, इसका थर्सडे भी है, हालांकि वो सेकंड थर्सडे लेकिन फर्स्ट एक्सटेंड वीक में दोस्तों आ जाएगा, जिसमें ये मूवी कुछ 17 करोड़ रुपए कर सकती है। तो गाइस 300 करोड़ पहले हफ्ते पहले एक्सटेंड वीक में गजब। तो गाइस यहाँ पे फिर दूसरे वीकेंड भी ये मूवी कह सकते हैं कि बहुत अच्छे कलेक्शन कर सकती है। हो सकता है कि गाइस दूसरे संडे को मूवी 40 करोड़ भी कर ले, क्योंकि कोई है ही नहीं मूवी इसको टक्कर देने के लिए। तो फिलहाल दोस्तों मेरा 25 करोड़ का एक्सपेक्टेशन है इसके पहले खूनी ट्यूसडे के लिए। आपका क्या है कहना बताओ। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।